हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं धाने बाजार में स्वर्नका न्याती नहरे के पास स्थेतिक मेडिकल में बुदुवार देर रात ताले तूटे जहांसे अग्याद चोरों ने करीब बचास से साथ हजार की नगदी पर अपना हाथ साफ कर लिया दुकानदार ओन प्रकास सिंधी ने बताया कि देर रात उसके मेडिकल में चोरों ने गटना को अंजाम दिया सुबा जब वो दुकान पहुँचा तो उसके मेडिकल के ताले तूटे हुए थे जब दुकान में प्रवेश किया तो काउंटर अस्तिवेस्त था वहीं गले में रखी 50 से 60 हजार की नगदी पर चोरों ने हाथ साफ कर लिया सुचना पर कोतवाली पाना पुलिस मौके पर पहुची और मौका मुआयना किया दुकानदार ने बताया कि पिछले 15 दिन 5 से 6 चोरी की वारदाते हो चुकी है लेकिन कोई कारिवाही पुलिस वारदा नहीं की जा रही या रातरी गश्त मी नहीं रहती जिसे लगाता चोरीों की गटना बढ़ रही है पिछले 15 दिनों में ये सातवी गटना है और नहीं पुलिस की कोई गस्त रात को रहती है पुलिस बिल्कुल निश्करिये चोरों को खुला एक कहते है ना नियोता देती है कि आप खुले आम चोरिया करिए और दस दिने पहले मेरे दुकान में चोरी होई थी और उसमें करीब 4-5 जार का माल चोरी हो गया है अज़े पुलिस आहिए तैई लेकिन उनोंने में रिपोर्ट दरज करने लिख बोला तो उन्होंNE makan बोला घी हम चास करें और दस तिन पांट दिन हो गया हो जज़ हो ऊसको बिखी नहीं है और मेरे बार मेरे चोड़े हो बिलेंगें और यह लें इस्टेशन रोल पर उन्हों ने बोला भई हमें रिपोर्ट यहां लिखे चले के अभी अवपर जांच कर रहे हैं और कोई अम्हार भी छोड़े भी है पकड़ लेंगे नहीं तो बाद में खड़ लेना दस तिन हो गए है अभी कोई रिपोर्ट हुई नहीं हम परेसान है बा मारमाल वाफी दिलावाए बार्ड मेर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट